हेलो एवरीवन, स्वागत है Pathshala Rishikesh के यूट्यूब चैनल पर। हम पढ़ रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन और Indian Constitution में आज बारी है राज्यपाल की, स्टेट Governor की, राज्य कार्यपालिका को समझेंगे और करेंगे इसके एमसीक्यू। होगा क्या कि इस वीडियो लेक्चर में आपको मिलेंगे खूब सारे एमसीक्यू ताकि आप अपनी तैयारी को कर सकें बूस्ट। आप हमारे साथ पूरा भारतीय संविधान एमसीक्यू फॉर्मेट में कवर करेंगे, तो वीडियो को शुरू करने से पहले ही आप चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और हमारे पुराने लेक्चर भी आप इस चैनल पर देख सकते हैं। बात करते हैं Pathshala Rishikesh के ऑफलाइन बैचेस के, तो इन सभी एग्जाम्स के लिए न्यू बैचेस मंडे से स्टार्ट हो गए हैं। मॉर्निंग इवनिंग बैचेस हैं, मॉर्निंग में 8 बजे से बैचेस हैं और 12:30 बजे तक। तो आप हमारे सभी ऑफलाइन बैचेस को Pathshala Rishikesh में इनरोल कर सकते हैं। क्लासरूम देखिए और पढ़िए हमारे साथ, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ और आपको आज हम Governor करेंगे कवर। सबसे पहले आपको क्वेश्चन पढ़ लेना है, कोशिश करनी है कि आप जल्दी आंसर करें और अपनी प्रैक्टिस को और अच्छे से करें। अगर आपने पढ़ लिया है और नहीं पढ़ा है तो कोशिश करें कि आप हमारे इस क्लास को जब लें तो थ्योरी पार्ट को इंपॉर्टेंट तरीके से सुने और नोट्स बनाते चलें। राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष संवैधानिक प्रमुख कौन है? तो जैसा कि हम ये क्वेश्चन ही कर रहे हैं तो आपको बताते चले आंसर हो जाएगा राज्यपाल। लेकिन हम क्या बात कर रहे हैं, हमने कहा राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष संवैधानिक प्रमुख। देखिए संविधान में भाग 5 में जिस तरीके से सेंटर केंद्र के बारे में बताया गया है, केंद्र को बताया गया है, ऐसे ही भाग 6 में आर्टिकल, आर्टिकल 153 से और 167 तक क्या बताया गया है? तो प्यारे बच्चों ये बताई गई है राज्य की कार्यपालिका। क्या बताई गई है? ये बताई गई है राज्य की कार्यपालिका। आ रही है इतनी बात आपको समझ में? राज्य की कार्यपालिका। राज्य की कार्यपालिका में हम Governor को लेते हैं, हम सीएम को लेते हैं और उसकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को लेते हैं। इसका मतलब है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, मंत्री परिषद, और साथ में लेते हैं एडवोकेट जनरल को। किसको लेते हैं? आप कहेंगे एडवोकेट जनरल को। ये एडवोकेट जनरल कौन है? तो याद करो ये है महाधिवक्ता। कौन है ये? ये है महाधिवक्ता। जैसे कि, जैसे कि सेंटर में होता है महान्यायवादी। तो ये क्या है? ये है राज्य की कार्यपालिका, भाग 6 में आती है, आर्टिकल है 153 से 167, और Governor, सीएम और उसकी मिनिस्टर, और साथ में है एडवोकेट जनरल। ये मिलके बनती है राज्य की कार्यपालिका और उसका प्रमुख होता है राज्यपाल। आइए अब है राज्यपाल जो प्रमुख होता है, तो राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? देखो यहां पर टर्म है नियुक्ति, इंग्लिश में इसको कहते हैं अपॉइंटमेंट। तो आपको ध्यान देना है कि कुछ पोस्टों का तो इलेक्शन होता है, कुछ पोस्टों का इलेक्शन होता है, कुछ पोस्टों को चूज किया जाता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। या इसको आप ऐसे लिखिए कि अपॉइंटमेंट किया जाता है, ठीक है। क्या किया जाता है? तो आप कहेंगे अपॉइंटमेंट किया जाता है, और ये अपॉइंटमेंट को ही कहते हैं नियुक्ति। तो राज्यपाल का इलेक्शन नहीं होता है, उसकी होती है नियुक्ति, और वो करता है भारत का राष्ट्रपति।
भारत का राष्ट्रपति प्रत्येक राज्य में अपने अनुसार एक राज्यपाल की नियुक्ति करता है। उसकी कुछ सेवा शर्तें हैं, उनको भी हम आगे जानेंगे। ठीक है, उम्मीद है आपको यहां तक चीज लेक्चर समझ आ रहा होगा और आप आंसर कर पा रहे होंगे। अब हमने जिसकी बात की हम वो कर लेते हैं। हमने बोला कि जो राज्यपाल होगा आर्टिकल 153, ये जो 153 लिखा है ये है अनुच्छेद। आर्टिकल 153 कहता है कि राज्यों में एक राज्यपाल होगा। ठीक है, 154 कहता है कि उसमें राज्य की कार्यपालक शक्ति, कार्य करने की शक्ति, जैसे कि हम सेंटर में राष्ट्रपति को देखते हैं वैसी शक्ति होगी, और राज्यपाल की नियुक्ति। तो 155 ये वाला आर्टिकल बिल्कुल ध्यान कर लो कि 155 अनुच्छेद भारतीय संविधान का आर्टिकल कहता है कि राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। और धीरे धीरे संविधान में कुछ बातें जोड़ दी गई जिन्हें हम परंपरा के रूप में मान सकते हैं, संविधान के इतर कुछ जोड़ दी गई जिन्हें हम परंपरा के रूप में मानते हैं। जैसे एक बात बताई गई, कहा गया कि राज्यपाल उस व्यक्ति को बनाइए, राज्यपाल उस व्यक्ति को बनाइए जिस राज्य, जो जिस राज्य में आप अपॉइंट करने जा रहे हैं, जिस राज्य में आप अपॉइंट करने जा रहे हैं, राज्यपाल उस राज्य का व्यक्ति ना हो, उस राज्य का राज्यपाल उस राज्य का व्यक्ति ना हो, व्यक्ति ना हो जहां, जहां उसे, जहां उसे नियुक्त किया, जहां उसे नियुक्ति दी जा रही है, ऐसे समझ लीजिए, जहां उसे नियुक्ति दी जा रही है। ठीक है, उम्मीद है आपको चीज समझ आ रही होगी। ये एक परंपरा है। दूसरी परंपरा कहती है कि राष्ट्रपति जब किसी राज, किसी व्यक्ति को किसी राज्य का राज्यपाल नियुक्त करेगा तो वो वहां के सीएम से एडवाइस लेगा, सलाह लेगा, है ना, वो माने या ना माने वो बात की बात है, लेकिन ये परंपरा है। फिर है राज्यपाल का कार्यकाल। अब अक्सर राज्यपाल के कार्यकाल के विषय में एक द्वंद्व होता है, तो समझिए 5 वर्ष इसका कार्यकाल होता है, पहली चीज 5 वर्ष, या आप इसे यूं समझिए कि यह जो पोस्ट होती है वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, या यूं समझिए, यूं समझिए कि वो प्लेजर ऑफ the president अपनी पोस्ट को धारण करता है। 157 कहता है राज्यपाल के नियुक्त होने के लिए अर्हताएं क्या शर्त होंगी। तो आप प्यार से समझना कि शर्त क्या होंगी, अर्हताएं क्या होंगी। तो सबसे पहले कॉमन सी बात है, कहा गया भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक है, भारत का नागरिक हो, और बोला कि 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो। यह बिल्कुल एक सामान्य है कि 35 वर्ष की आयु अगर उसकी है और वह व्यक्ति उस भारत का नागरिक है, जन्म से नहीं भारत का नागरिक है, तो क्या हो जाएगा, राज्यपाल का अपॉइंटमेंट किया जा सकता है, यही उसके लिए सेवा शर्त होगी। आइए, किसी राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की जाती है, कौन सा अनुच्छेद ऐसा कहता है? तो प्यारा सा क्वेश्चन है, आप इसे याद कर लेंगे। यह है आर्टिकल 155, राज्यपाल की नियुक्ति का ये जो है प्रावधान करता है। इतनी बात आ रही होगी, उम्मीद है आपको समझ में। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ेंगे और इस क्वेश्चन को सही करेंगे। ये क्वेश्चन एक ऐसा क्वेश्चन है जो आपके कॉन्सेप्ट को भी डेवलप कर देगा। उम्मीद करता हूं आपको ये क्वेश्चन समझ आएगा, बस ध्यान से पढ़िएगा फिर कूट का चयन कीजिएगा। पढ़ते हैं, राज्यपाल अपना पद ग्रहण करने से पूर्व शपथ लेगा या प्रतिज्ञान करेगा तो ओथ लेगा, बिल्कुल ओथ लेगा। आर्टिकल 159, प्यारे बच्चों आर्टिकल 159 कहता है कि राज्यपाल अपनी पोस्ट की शपथ लेगा, ओथ लेगा। शपथ या प्रतिज्ञान का प्रारूप भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची में है। बात बिल्कुल सही है, बिल्कुल ही सही है। राज्यपाल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति या उसकी अनुपस्थिति में ज्येष्ठतम न्यायाधीश के समक्ष शपथ या प्रतिज्ञान करेगा। इस पॉइंट को समझ लो, ये कह रहा है, समझना, ये कह रहा है कि राज्यपाल जो होगा, जब राज्यपाल की ओथ होगी तो वो जिस राज्य में जाएगा वहां का हाई कोर्ट का या तो मुख्य न्यायमूर्ति हो, मुख्य जो हो वो न्यायमूर्ति हो या न्यायाधीश हो, अगर वहां नहीं है तो कौन हो जो सीनियर मोस्ट वहां का जज हो वो उसे ओथ दिलाएगा। ये बात सही है, मतलब शुरुआत की तीनों बातें बिल्कुल सही हैं। शपथ या प्रतिज्ञान की प्रक्रिया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 159 में दी गई है, तो चारों ही ऑप्शन सही हो जाते हैं, ऐसे आप देख सकते हो। आपको ये क्वेश्चन इंफॉर्मेटिव लगेगा और आपके जो भी आपने पढ़ा है उसका अच्छे से रिवीजन हो पाएगा, तो आप इसे एक रिवीजन क्लास के तौर पे भी देख सकते हैं। किसी भारतीय राज्य के राज्यपाल से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? समझना, राज्यपाल के बारे में स्टेटमेंट है और कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, तो यही हम पढ़ते हैं कि राज्यपाल के विषय में क्या क्या कार्य हैं, कैसे किए जाने चाहिए, क्या होने चाहिए, हम उन्हीं को यहां पर देखेंगे। बोला वह भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है, तो आप बिल्कुल एकदम कह दोगे कि 155 आर्टिकल कह रहा है। वह एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है, इस पर आएंगे। वह पांच वर्ष तक पद पर रह सकता है, बिल्कुल सही कह दिए हैं। यह यदि संबंधित राज्य की व्यवस्थापिका उसे पद से हटाए जाने का प्रस्ताव स्वीकार करती है तो वह पद अवधि के पूर्व भी पदमुक्त किया जा सकता है। अब समझना बात को, वह एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है, बिल्कुल सही है। क्या यह संविधान में था? नहीं, इसको समझ लो। कॉन्स्टिट्यूशन में एक अमेंडमेंट किया गया जिसे हम कहते हैं सेवेंथ अमेंडमेंट। कब किया गया जी? 1956। इस अमेंडमेंट में एक बात कही गई और वो बात कुछ और नहीं थी, वो बात यही थी, कौन सी वाली थी कि एक व्यक्ति, मान लो कि एक व्यक्ति एक राज्य का राज्यपाल है और दूसरे राज्यों में या तो राज्यपाल मौजूद नहीं है या किसी वजह से राज्यपाल अस्वस्थ हो गया है और नहीं है, तो क्या करेंगे, राष्ट्रपति जी उसको एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल अपॉइंट कर सकते हैं। ये सेवेंथ अमेंडमेंट 1956 से कहा गया था, ये बात आपको देनी है ध्यान। अगला आ जाओ, जो लास्ट स्टेटमेंट में गलत है, यदि संबंधित राज्य की व्यवस्थापिका उसे पद से हटाने का, मेरी बात ध्यान से समझना, जो राज्यपाल होता है वो अपने राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है, क्योंकि राष्ट्रपति उसका करता है अपॉइंटमेंट। पहली बात तो ये।
दूसरी बात, वो या तो वो पांच साल कार्यकाल में रहता है या राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। यहां पर व्यवस्थापिका को कोई रोल नहीं रह जाता। आगे चलिए, राज्यपाल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? आपने क्वेश्चन देखा और इस क्वेश्चन का हो गया है मजाक, क्योंकि आप कर दे कर देंगे इसको डायरेक्ट। आगे आइए और समझिए बात को। आर्टिकल 155 के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और अनुच्छेद 156 के तहत वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। तो 156 भी आपको हो जाएगा अब याद। इस प्रकार एक और तो वह राज्य शासन का मुखिया होता है तो दूसरी ओर केंद्र सरकार राष्ट्रपति के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करता है, राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। बात समझ आ रही है क्या इतनी? ये देख लो, बिल्कुल इंपॉर्टेंट बात है और क्वेश्चन के साथ हो जाएगी आपकी एकदम बढ़िया प्रैक्टिस। अगला क्वेश्चन आते हैं, भारत में संघ राज्यों का प्रशासन होता है। संघ राज्यों का प्रशासन कैसे होता है समझो। ये जो संघ राज्य है इसका मतलब है इंग्लिश में यूटीज, यानी कि यूनियन टेरिटरी। देखो भारत जब हम कहते हैं तो भारत है राज्यों का संघ, बिल्कुल सही है। एक तरफ राज्य है और एक तरफ है संघ राज्य क्षेत्र, है ना। इनको यहां पर लिख लेते हैं संघ राज्य क्षेत्र। क्या है? संघ राज्य, संघ राज्य क्षेत्र, संघ राज्य क्षेत्र है। संघ राज्य क्षेत्र का मतलब हो गया यूटीज, यूनियन टेरिटरी, और राज्य हैं 28, तो ये तो 28 हैं और ये कितने हैं? ये हैं 8। आ रही है इतनी बात समझ में? तो जो यूटीज हैं, जैसे एग्जांपल के लिए लो चंडीगढ़, क्या ले लें? चंडीगढ़ ले लें, चंडीगढ़ ले लिया जाए, ऐसा समझे, चंडीगढ़ ले लो। ऐसे ही आप समझो कि दमन एंड द्वीप ले लेते हैं, दमन और द्वीप ले लेते हैं प्यारे बच्चों, दमन और द्वीप, ठीक है। ऐसे ही अगर दूसरा एग्जाम्पल लें तो क्या लक्षद्वीप ले सकते हैं? आप कहोगे बिल्कुल ले लो, तो लक्षद्वीप ले लेंगे ऑप्शन में। समझो अब इनका जब प्रशासन चलाया जाता है, संघ राज्यों की बात है, संघ राज्यों की, राज्यों की नहीं, संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन होता है, किसके नाम से होता है? देखो यहां का जो मुख्य प्रशासक होता है वो होता है राष्ट्रपति, और राष्ट्रपति अपॉइंट करता है, राष्ट्रपति अपॉइंट करता है प्रशासक को, एडमिनिस्ट्रेटर को, उपराज्यपाल को। ये बात आपको ध्यान देनी है। आगे आते हैं, संविधान के अनुच्छेद, ये उसका एक्सप्लेनेशन है 239 के अनुसार संसद द्वारा बनाई गई विधि द्वारा यथा अन्यथा संबंधित के सिवाय प्रत्येक संघ राज्य क्षेत्र का प्रशासन राष्ट्रपति द्वारा किया जाएगा और वह अपने द्वारा ऐसे पदाभिधान सहित जो वह निर्दिष्ट करे नियुक्त किए गए प्रशासक के माध्यम से करेगा। कौन करेगा? राष्ट्रपति द्वारा प्रशासन किया जाएगा। आगे चलते हैं और चीजों को और अच्छे से समझते हैं। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख का प्रथम लेफ्टिनेंट Governor किसे नियुक्त किया गया? ये क्या है? केंद्र शासित प्रदेश कौन है? लद्दाख। आप सभी को मालूम होगा, बात है 2019 की, जब दो नए यूटीज, दो न्यू यूटीज फॉर्म किए गए। कैसे फॉर्म किए गए? तो आप कहेंगे हमें याद है जम्मू एंड कश्मीर और उसी से लद्दाख बना, उसी से लद्दाख बना। तो पूछा लद्दाख के प्रथम लेफ्टिनेंट Governor, तो ज्यादा सोचने की आपको जरूरत नहीं है। क्या आप गिरीश चंद्र मुर्मू सोच रहे हैं? तो आप हो जाएंगे गलत, ध्यान देना, इसका हो जाएगा आर के माथुर। ठीक है, क्या हो जाएगा? क्योंकि लद्दाख की बात है, जम्मू कश्मीर की बात नहीं है, ये बात है लद्दाख की। ठीक है, जम्मू कश्मीर पूछा होता तो आप कहते गिरीश चंद्र मुर्मू। आ रही है इतनी बात समझ में? चलो, संघ राज्य क्षेत्र लद्दाख के प्रथम लेफ्टिनेंट Governor उपराज्यपाल के रूप में इकतीस अक्टूबर 2019 को पूर्व मुख्य सूचना आयुक्त राधा कृष्ण माथुर, आर के माथुर, आर के माथुर कहाँ के हैं? तो आर के माथुर ने लद्दाख के, जबकि गिरीश चंद्र मुर्मू को बनाया गया था जम्मू एंड कश्मीर का। आगे चलते हैं, राज्य का राज्यपाल मंत्री परिषद के परामर्श से स्वतंत्र कार्य कर सकता है। ये क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, आपको चीजें और आसान लगेंगी। देखो, आपने अभी थोड़ी देर पहले सुना कि राज्यपाल राज्य कार्यपालिका का एक सदस्य होता है और वो काम करता है आर्टिकल 163, आर्टिकल 163 एंड 164 आपको बताता है कि वो मंत्री परिषद के परामर्श से करता है कार्य। ठीक है, मंत्री परिषद के परामर्श से। लेकिन राज्यपाल सभी काम नहीं करता, कुछ काम ऐसे भी हैं जो वो बिना मंत्री परिषद की सलाह से करता है, स्वयं विवेक से करता है, खुद की सोच से करता है, विचार से करता है, बुद्धिमान बुद्धि बुद्धि से करता है। आइए समझना, बोला विधानसभा में सरकार को अपना बहुमत सिद्ध करने को कहना है ना, कॉन्फिडेंस मोशन के बारे में यहां पर बात हो रही है, तो विधानसभा में वो बिल्कुल कह सकता है अगर उसे लग रहा है कि कोई सरकार जो चल रही है उसके पास अब जो है वो बहुमत नहीं है, तो बहुमत सिद्ध करने के लिए कह सकता है। पहला स्टेटमेंट सही हो गया। मुख्यमंत्री को क्या बर्खास्त कर सकता है? सोचो जरा, बर्खास्त कर सकता है कि नहीं कर सकता है? अब आपकी आत्मा कांप जाएगी। आपको बिल्कुल बता दूं भाई, बर्खास्त कर सकता है। उसे ऐसा लगे कि यह काम जो है अपनी नैतिकता और अपने कर्तव्यों को सही से निर्वहन नहीं कर पा रहा है तो बर्खास्त कर देगा। भारत के राष्ट्रपति के विचार किसी विधेयक को आरक्षित करने के लिए बिल्कुल कर सकता है आरक्षित। अगर मैं बात करूं आर्टिकल आर्टिकल 201 की, तो यही बात वो बताता है। आगे समझते हैं, विधायिका द्वारा पारित किसी विधेयक को पुनर्विचार हेतु लौटा सकता है, बिल्कुल लौटा सकता है। उच्च न्यायालय का परामर्श मांगना, आपको ये जो परामर्श मांगना है, मेरी बात ध्यान से समझना कि एक आर्टिकल होता है 143, ये आर्टिकल हमें कहता है कि जो हमारे प्रेसिडेंट साहब होंगे, जो हमारे प्रेसिडेंट साहब होंगे वो सुप्रीम कोर्ट से एडवाइस ले सकते हैं। क्या ले सकते हैं? आप कहोगे एडवाइस ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन लेकिन क्या ये वाला उच्च न्यायालय के लिए तो नहीं है, ये राज्यपाल के लिए तो नहीं लगता है, तो आठ पांच गलत हो गया। अगर पांच गलत हो गया है तो आप समझेंगे कि इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, आप कहेंगे एक दो तीन चार, बाकी चारों के चारों हो जाएंगे सही। ये वाली बात आपको समझ आ गई होगी। अगर आपको नहीं आएंगे, आपको पढ़ने की जरूरत है और दोबारा से सोचने की जरूरत है कि आप सही पढ़ रहे हैं। भारतीय संविधान के निम्न अनुच्छेदों में से किस एक के अधीन राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है? देखो, ये है राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित रख सकता है, ये पूछा गया, राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित रख सकता है। जरा दोबारा जाते हैं इस क्वेश्चन की तरफ जाते हैं और समझते हैं कि हमने यहां पर क्या किया।
किसी विधायक को आरक्षित रख सकता है। आर्टिकल सही कर लो, आर्टिकल हो जाएगा 200, है ना, पुनर्विचार वाला आर्टिकल हो जाएगा 201, ठीक है। तो अब देखते हैं ये वाला क्वेश्चन सही कर लेते हैं। यहाँ पर अनुच्छेदों में किस एक के अधीन राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है, मतलब रिजर्व रख सकता है। जैसे देखिए विधायक जो विधेयक जो होता है यानी कि बिल जो होता है वो सदन से पास होकर के राज्यपाल के पास जाता है। अगर राज्यपाल चाहे तो उसे पुनर्विचार के लिए लौटा दे, लेकिन वो पुनर्विचार के लिए ना, ना लौटा करके वो क्या करता है, वो राष्ट्रपति को भेज देता है। तो वो पूछा कौन सा आर्टिकल ऐसा करता है, तो आर्टिकल अभी पीछे बताया मैंने 200 ऐसा आर्टिकल होता है जो कहता है कि आप क्या कर सकते हैं, आप काम कर सकते हैं। देखिए समझना, राज्यपाल का यहां पर एक आर्टिकल है, राज्यपाल द्वारा विधेयक को राष्ट्रपति के विचारार्थ सुरक्षित रख लेना। थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है तो हम इसे सही कर लेते हैं, समझिएगा। राष्ट्रपति के विचार के लिए विधेयक को सुरक्षित रखना, ये हो जाएगा 201, ये हो जाएगा 201। इसे सुधार लेते हैं और सही कर लेते हैं, है ना। कभी-कभी क्या होता है कि गलती हो जाती है अगर चीजें याद ना रहें तो, तो ऐसा हो जाता है। हम इसे ध्यान देते हैं और सुधारते हैं कि भारतीय संविधान के निम्न अनुच्छेदों में से किस एक के अधीन राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है, तो वो आर्टिकल है 201। ये वाली बात आपको ध्यान देनी है। इसका मतलब हमने पहले इस वाले अगर क्वेश्चन में देखें तो हमने इसको बिल्कुल सही बताया था। क्या कहा था हमने, यहां पर 201 लिखा था, राष्ट्रपति के विचार किसी विधेयक को आरक्षित करने के लिए, ठीक है, बिल्कुल कर सकते हैं। तो हम आगे क्वेश्चन पे चलेंगे और यहां पर का आंसर आप देख लेंगे कि राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है आर्टिकल 201। आगे चलते हैं और समझते हैं, अगर राज्य विधायिका का सत्र जो है उसे सत्रावसान करना है, सत्रावसान का सत्र का अंत करना है, या उसे भंग ही कर देना है, डिसॉल्व कर देना है, ये इंग्लिश में टर्म होता है प्रोरो प्रोरोगेशन, ठीक है, बल्कि जबकि भंग के लिए टर्म होता है डिसॉल्व करना, ठीक है। 174 ये आर्टिकल है। राज्यपाल का राज्य विधायिका के किसी अथवा दोनों सदनों को संबोधित करने अथवा संदेश देने का अधिकार है 175 में। राज्यपाल द्वारा विधेयक को राष्ट्रपति के विचार सुरक्षित रख लेना आर्टिकल है 201। तो आपको अब ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है भाई, याद कर लो। राज्यपाल की उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के मामले में राष्ट्रपति द्वारा सलाह लेना, राज्यपाल जो है वो राष्ट्रपति को सलाह दे सकता है किस मामले में, अगर उसे किसी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की अपॉइंटमेंट करनी है। और यह आर्टिकल क्या है, 217 है। अब चीजें क्लियर होंगी, है ना, बिल्कुल। आर्टिकल में कभी-कभी हो जाता है कंफ्यूजन, लेकिन बाकी चीजें सही रहती हैं, समझना। अनुच्छेद 200 के अनुसार राज्य विधानमंडल के दोनों सदनों से पारित विधेयक राज्यपाल के समक्ष प्रस्तुत किए जाने पर राज्यपाल उस पर अपनी सहमति देने या रोकने के अतिरिक्त विधेयक को राष्ट्रपति के विचार आरक्षित रख सकता है, ठीक है, ये वाली बात है। मतलब अगर उसके पास जो विधानमंडल के लिए पारित विधेयक के संबंध में जो शक्ति है वो है आर्टिकल 200 में। अनुच्छेद 201 के अनुसार जब कोई विधेयक राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति के विचार्थ आरक्षित रख लिया जाता है, मतलब अपने पास रोक के रख लेता है, कहता है कि मैं ये राष्ट्रपति को भेजूंगा, तो वो आर्टिकल 201 में बताया गया है। तब राष्ट्रपति घोषित करेगा कि वह विधेयक पर अनुमति देता है या अनुमति रोक लेता है। तो ये कॉन्सेप्चुअल चीजें हैं, आपको ये याद रखनी है। आर्टिकल याद करने बेहद जरूरी होते हैं, समय समय पर उन्हें रिवाइज करिए ताकि वो चीजें याद हो जाए। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति देता है? अध्यादेश, राज्यपाल अध्यादेश कब जारी कर सकता है, मेरी बात समझना। वैसे तो देखो हमारे यहाँ जो कानून बनते हैं राज्य के मामले में, राज्य विषय के मामले में अगर कानून बनने हैं तो हमने एक टर्म लिया, बोला विधान मंडल होगा जी, ठीक है, विधान मंडल रख लो, कोई दिक्कत नहीं। विधान मंडल कैसे होगा? तो बोला एक विधानसभा होगी, एक विधान परिषद होगा और हमारा राज्यपाल होगा या हमारा Governor होगा। विधानसभा से बिल पास होगा, विधान परिषद से बिल पास होगा और वो जाएगा Governor के पास और बिल पास हो जाएगा। अब आप समझिए, कई राज्यों में, यानी कि छह ही राज्यों में केवल और केवल विधान परिषद है, सभी राज्यों में तो नहीं है। लेकिन मान लीजिए कि विधानसभा का सत्र ही नहीं चल रहा है, विधानसभा सेशन में है ही नहीं और एक अचानक त्वरित रूप से कानून की जरूरत है, ऐसे में विधानसभा जब आएगी वो देखा जाएगा, लेकिन Governor क्या कर सकता है, एक ऑर्डिनेंस पास कर सकता है। तो ये आर्टिकल कौन सा है, एकदम छाप लीजिए, बिल्कुल सही आर्टिकल आपको बताने जा रहे हैं, ये है 213। प्यारे बच्चों, अगर ये राज्यपाल का आर्टिकल है, अगर ये राज्यपाल का आर्टिकल है तो आपको प्रेसिडेंट के ऑर्डिनेंस का भी आर्टिकल दिख जाएगा। आ रही है इतनी बात आपको समझ में, ये थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। आगे चलते हैं और इसको समझते हैं। ये उसी की एक्सप्लेनेशन है। कहा गया कि अध्यादेश जारी किया जाएगा, ठीक है, ये पढ़ लीजिएगा आप। जब अध्यादेश जारी किया जाए और विधानसभा सेशन में ना हो, जब विधानसभा दोबारे आए, विधानसभा दोबारे सेशन में आए, तो विधानमंडल क्या करेगा, छह सप्ताह, छह सप्ताह का मतलब है एक महीना दो हफ्ते, छह सप्ताह के बाद उसकी वैधता समाप्त हो जाएगी अगर, अगर विधानमंडल ने उसे पास नहीं किया तो। स्वीकृति मिलना आवश्यक है, यही बात राज्य विधानमंडल में के बारे में, अध्यादेश के बारे में कहते हैं। आगे चलिए और आप पढ़ लीजिए वो वाले आर्टिकल जो आप भूले ना। तो बोला शपथ ग्रहण, शपथ ग्रहण किसका, ओथ, ओथ ली जाती है, कौन दिलाता है, तो आप कहेंगे हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस या कोई सीनियर मोस्ट जज। आर्टिकल 159। 61 में कहा है पार्डनिंग पावर, क्षमादान की शक्तियां, पार्डनिंग पावर कहा है, याद रखेंगे। आर्टिकल कहता है 161, क्या कहता है आर्टिकल 161, मंत्री परिषद का राज्यपाल को सहयोग तथा सलाह, कौन से आर्टिकल में है, 64 में देना। मंत्रियों से संबंधित अन्य प्रावधान जैसे नियुक्ति का कार्यकाल, आप समझ रहे हैं वेतन नियुक्ति का कार्यकाल कितना, आर्टिकल 164। राज्य का महाधिवक्ता, राज्य का महाधिवक्ता का मतलब वही है जो मैंने आपको बताया कि एडवोकेट जनरल क्या है, एडवोकेट जनरल है, और एडवोकेट जनरल के लिए जो आर्टिकल है वो है फाइव। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और कोशिश है कि आपको ये साथ साथ याद हो जाए। राज्यपाल से बहुत बेसिक क्वेश्चन आते हैं, कोशिश करनी है आपको कि सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं वो मैंने कवर किए हैं। आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको राज्यपाल अच्छे से पढ़ना है और साथ में कर लेनी है प्रैक्टिस इन क्वेश्चंस की। ठीक है, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। टेस्ट लेने के लिए, प्रैक्टिस सेट लेने के लिए आप हमारा Pathshala Rishikesh और Pathshala Rishikesh group C नाम से टेलीग्राम चैनल में आप फॉलो कर सकते हैं। वहां मिलेगा आपको फ्री प्रैक्टिस सेट वीकली। ठीक है, Facebook Instagram में आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और यूट्यूब में हमारी वीडियो लेक्चर देखने के लिए चैनल को कर सकते हैं subscribe. Thank you very much.